PMKisan SammanNidhi योजना की 18वीं किस्त सभी किसानों को ट्रांसफ़र कर दी गई है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा महाराष्ट्र के वासिम से ये राशि हस्तांतरित की गई है। लगभग 9.4 करोड़ किसानों को 20,000 करोड़ से भी ज़्यादा धनराशि ट्रांसफ़र की गई है। क्या आपको भी PMKisan SammanNidhi की 18वीं किस्त का पैसा नहीं मिला है तो आपको करना क्या है, इस वीडियो के अंदर आके सब कुछ बताता हूँ। आपको कैसे स्टेटस चेक करना है 18वीं किस्त का और आपको कैसे चेक करना है कि मेरे आधार के साथ कौन सा बैंक अकाउंट जुड़ा हुआ है, तो आगे वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा।
PMKisan 18वीं किस्त का स्टेटस देखने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से पीएम किसान गोल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में इसको ओपन कर लेना है।
जैसे ही एप्लीकेशन ओपन हो जाता है उसके बाद में यहाँ पे एक्सेस दे देनी है लोकेशन की, तो अलाउ कर देना है यहाँ पे। उसके बाद में जिस भी लैंग्वेज के साथ आप आगे बढ़ना चाहते हैं, जैसे अंग्रेजी है तो अंग्रेजी के साथ बढ़ना चाहते हैं तो अंग्रेजी के ऊपर आपको क्लिक करना है और उसके बाद में सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। यदि आपको हिंदी लैंग्वेज के अंदर सारी चीज़ें चाहिए तो हिंदी सेलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद में सबमिट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं जो आपकी प्रेफर लैंग्वेज है वो सेलेक्ट हो जाती है, अपडेट हो जाती है। अब ओके के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लॉगिन टाइप आपको सेलेक्ट करना है। लॉगिन टाइप में आपको बेनिफिशियरी सेलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ पे आधार कार्ड नंबर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आपको टाइप करना है। अब यहाँ पे आधार कार्ड नंबर टाइप करते हैं तो उसके बाद में गेट ओटीपी के ऊपर आपको क्लिक करना है। आधार कार्ड नंबर एंटर करने के बाद में आपको गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ओटीपी चली जाएगी, जो भी PMKisan SammanNidhi योजना के साथ जुड़ा मोबाइल नंबर होगा उसके ऊपर ओटीपी जाएगी और 4 डिजिट की ओटीपी होने वाली है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओटीपी को एंटर कर लेंगे। जैसे दोस्तों आप ओटीपी को एंटर करते हैं तो उसके बाद में आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स नजर आ जाती है। जैसे यहाँ पे आपकी तीन चीजें राइट होनी चाहिए, जैसे लैंड रिकॉर्ड सीडिंग यस होना चाहिए, Aadhaar seeding with bank account status yes होना चाहिए और ई के वाई सी स्टेटस यस होना चाहिए। यदि ये तीनों यस है तो आपको जो है 18वीं किस्त का पैसा मिल गया है। बेनिफिशियरी स्टेटस यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है इंस्टॉलेशन फिलहाल जो है इस एप्लीकेशन के अंदर थोड़ा सा एरर चल रहा है। बाकी यहाँ पे आप वेब पे लॉगिन करोगे तो यहाँ पे आपका दिखा देगा। हम दोस्तों कैसे पता कर सकते हैं कि आधार सीडिंग बैंक कौन सा है, कि हमारे कौन से बैंक अकाउंट के अंदर जो है पैसा आया है, तो इसके लिए आपको करना क्या है।
आधार सीडिंग बैंक अकाउंट देखने के लिए आपको गूगल पे टाइप करना है एनपीसीआई। क्या टाइप करना है आपको, एनपीसीआई। मैं लिंक भी दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर। तो एनपीसीआई जैसे आप टाइप करते हैं तो पहली वेबसाइट आ जाती है। इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है।
जैसे इस वेबसाइट को आप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंज्यूमर वाला टैब आपको नज़र आ रहा है। सिंपल से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको भारत सीडिंग इनेबल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे नया प्रोसेस है, आपको पूरा देखना है इस प्रोसेस को। तो भारत सीडिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप भारत सीडिंग के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एनपीसीआई के ऑफिशियली पेज के ऊपर पहुँच जाते हैं। तो यहाँ से आपको स्टेटस कहाँ से देखना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे क्लिक करना है, रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे गेट आधार मैप स्टेटस इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो है प्रोसेस चेंज हो गया, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा। यहाँ पे गेट मैप स्टेटस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। फिर यहाँ पे जो कैप्चर कोड दे रखा है वो एंटर करना है। फिर सैक स्टेटस के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो मैंने डिटेल्स फिल कर दी है, सैक स्टेटस के ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो आधार के साथ रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी चली जाएगी। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। ओटीपी को एंटर करने के बाद में आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है आपका आधार डीबीटी स्टेटस शो हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक लिंक है, तो आपकी जो भी बैंक लिंक होगी वो यहाँ पे दिखाई देगी। मैपिंग स्टेटस आपका इनेबल होना चाहिए, इनेबल फॉर डीबीटी, ये भी आपका यस होना चाहिए। सारी चीज़ें आपकी यस है। और यहाँ पर जो है बैंक अकाउंट आपका जो शो कर रहा है, इसी बैंक अकाउंट के अंदर आपका जो पीएम किसान की जो 18वीं किस्त है वो आई है। दोस्तों यहाँ पर जो है डीबीटी यहाँ पर इनएक्टिव बताती है, तो आपको दोबारा से डीबीटी करनी है। दोबारा से डीबीटी कैसे कर सकते हैं, बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं। किसी भी बैंक के अंदर अकाउंट है तो आप किसी भी बैंक के अंदर घर बैठे ही डीबीटी कर सकते हैं। उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट या फिर आई बटन के अंदर मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोस के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.